hollywood सिल्वर स्क्रीन पेश कर रही है गर्ल इन द ओशन. कहानी की शुरुआत में हमें जिलियन और उनके पति काइल को दिखाया गया है, जो दोनों एक वियतनामी समुद्र तट के किनारे समुद्र तट पर हैं। दरअसल वे यहाँ छुट्टियां मनाने आए हैं और जिस बंगले में वे दोनों ठहरे थे वह समुद्र के किनारे पानी के ठीक ऊपर है। दरअसल जिलियन का कुछ महीने पहले गर्भपात हो गया था, जिसके कारण वह काफी चिंतित हैं और उनके पति काइल उनकी अच्छी तरह से देखभाल करते हैं। वे दोनों डाइविंग के लिए समुद्र में जाते हैं, जहां काइल के पैर में चोट आई है। और यहाँ दिखाया गया है कि जिलियन के खून को देखकर उसे अपने अतीत की याद आती है जब उसका गर्भपात हुआ था। लेकिन एक बार फिर काइल उसकी देखभाल करता है और उसे वापस लाता है। अब जब जिलियन अपने घर पर बात कर रही होती है तो खबर दिखाई जाती है कि समुद्र में एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है, लेकिन वे इस ओर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं। और जब काइल और जिलियन रात को सो रहे होते हैं तो समुद्र की लहरें उनके घर से उनके बंगलों में टकराने लगती हैं। पहले तो उन्हें यह सामान्य लगता है क्योंकि यहाँ अक्सर ऐसा होता है, और जल्द ही समुद्र की लहरें उनके लकड़ी के बंगले को पूरी तरह से अपनी मुट्ठी में ले लेती हैं। उनके बंगले में अब पानी भर रहा है। तभी वे देखते हैं कि किनारे पर कुछ चट्टानें हैं। हालांकि जिलियन वहां जाना चाहती है, लेकिन काइल ने उसे मना किया। वह कहते हैं कि हमें इस तूफान में रहना चाहिए। अब थोड़ी देर बाद उनकी नींद खुल जाती है और जब जिलियन सुबह उठती है तो देखती है कि चारों तरफ पानी ही पानी है। वे दो समुद्रों के बीच फंस गए हैं। जिलियन काइल पर बहुत गुस्सा है क्योंकि उसने काइल से कहा था कि उन्हें किनारे पर चट्टानों पर जाना चाहिए, लेकिन काइल ने उसे मना किया था और अब वे समुद्र के बीच में हैं। यहाँ उन्हें अब तक कोई नहीं देख पाया है। साथ ही जिस लकड़ी के घर में वे अभी हैं वह भी धीरे धीरे क्षतिग्रस्त होता जा रहा है। उन्हें जल्द ही यहाँ से निकलने का रास्ता खोजना होगा। काइल का पैर बुरी तरह जख्मी है, इसलिए उसे तैरना नहीं आता। न तो उनके पास खाना है और न ही पीने के लिए पानी। काइल जिलियन से कहता है कि आपको नीचे जाकर देखना होगा, वहां कुछ खाने पीने की व्यवस्था हो सकती है। जिलियन पानी से डरती है, लेकिन फिर भी वह पानी में चली जाती है और वहां से एक थैला ले आता है जिसमें पानी होता है। वह काइल को वह पानी देती है। काइल जिलियन से कहती है कि तुम चिंता मत करो, मुझे यकीन है कि कोई हमें यहाँ खोजने आएगा। अब वे सूर्य की किरणों से बोतल में आग जलाकर धुआं पैदा करने का प्रयास करते हैं ताकि धुआं देख कोई उन्हें बचाने आ जाए, लेकिन वे ऐसा नहीं कर सकते। इसके बाद दोनों वहीं लेट गए। तभी उन्हें हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई देती है। जिलियन देखती है कि आसमान में एक हेलीकॉप्टर है, लेकिन यह उनसे बहुत दूर है, इसलिए हेलीकॉप्टर उन्हें नहीं देख सकता और हेलीकॉप्टर जिलियन की आंखों के सामने वापस चला जाता है।
जिलियन चिल्ला रही है, लेकिन उसे जिलियन की आवाज सुनाई नहीं दे रही है। अब थोड़ी देर बाद जिलियन देखती है कि उनसे बहुत दूर एक जहाज है। वह अपना हाथ हिलाने और उनकी ओर इशारा करने की कोशिश करती है, लेकिन जहाज की दूरी के कारण जहाज जिलियन को नहीं देख सकता। काइल की आंखें खुली और वह बोतल से फिर से आग जलाने की कोशिश करता है। इस बार वह सफल हो जाता है और धुआं उठने लगता है, लेकिन जहाज से पहले लोग इस धुएं को देखते हैं। जहाज उनसे बहुत दूर चला गया है। वे दोनों फिर से खो जाते हैं, लेकिन उनकी परेशानी यहीं खत्म नहीं होती। जो आग उन्होंने धुआं पैदा करने के लिए जलाई थी, वह अब पूरे घर में फैल जाती है। आग इतनी तेज है कि उन्हें उस घर से नीचे कूदना पड़ा। वे दोनों समुद्र में कूद जाते हैं और उनकी आंखों के सामने उनका पूरा घर, जो उनका आश्रय था, जल जाता है। अब उनके सामने लकड़ी के कुछ टुकड़े हैं। वे उनके साथ तैरते हैं, लेकिन काइल के पैर में घाव हो गया है। यह ऐसा घाव है जिससे खून निकल रहा है और खून की गंध उनकी ओर आने लगती है। काइल कहते हैं कि हमें जल्द ही लकड़ी के एक बड़े टुकड़े पर बैठना होगा। उनके सामने लकड़ी का एक बड़ा टुकड़ा है। इससे पहले कि शार्क उन्हें अपना शिकार बना ले, वे दोनों लकड़ी के टुकड़े पर चलते हैं। तभी शार्क उनके पास पहुंच जाती है, लेकिन ये शार्क नहीं बल्कि डॉल्फिन है। उन्हें देखकर हंसी आती है, क्योंकि उन्हें लगा कि वे शार्क हैं। अब वे लकड़ी पर लेटे हैं। जिलियन का कहना है कि यह सब मेरी वजह से हुआ है। अगर मेरा गर्भपात नहीं होता तो मैं डिप्रेशन में नहीं जाती, तब हम कभी छुट्टियां मनाने वियतनाम नहीं आते। काइल जिलियन से कहता है कि तुम्हारी गलती नहीं, हम निश्चित रूप से यहाँ से जिंदा निकलेंगे और हम अपना जीवन फिर से जी लेंगे। बात करते करते दोनों सो जाते हैं और जब जिलियन ने अपनी आंखें खोली तो उसने देखा कि उसकी लकड़ी का टुकड़ा काइल के लकड़ी के टुकड़े से दूर जा चुका है। साथ ही उसके पैर से जो खून निकल रहा था वह पूरे पानी में फैल गया है। अब वह किसी तरह काइल तक पहुंचना चाहती है। तभी वह समुद्र में कूद जाती है और काइल के लकड़ी के टुकड़े की ओर चली जाती है, लेकिन यहाँ शार्क उन पर हमला कर देती है। काइल भी लकड़ी के टुकड़े से गिर जाता है। जिलियन किसी तरह लकड़ी के टुकड़े पर जाती है और काइल को ऊपर खींचने की कोशिश करती है, लेकिन तब तक शार्क उस पर कई बार हमला कर चुकी होती है। जिलियन किसी तरह लकड़ी के टुकड़े को अपना निशाना बना लेती है और लकड़ी का बड़ा टुकड़ा जिस पर वह खुद होती है और उसका पति लटक रहा है, उसे शार्क से दूर ले जाता है। जिलियन बहुत थकी हुई है, इसलिए वह सोने चली जाती है। उसका पति भी बेहोश है और अब जब जिलियन ने अपनी आंखें खोली तो उसने देखा कि वह किनारे पर है, लेकिन उनके पति काइल अब भी बेहोश हैं। वह उसे जगाने की कोशिश करती है, लेकिन जल्द ही उसे पता चलता है कि वह मर चुकी है। इससे वह पूरी तरह टूट चुकी है। कुछ समय पहले उसने अपने बच्चे को खो दिया था और आज उसने अपने पति को खो दिया। इसके लिए वह खुद को जिम्मेदार मानती हैं, क्योंकि उनके कहने पर काइल उन्हें डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए इस आइलैंड पर लेकर आए थे।
वह जोर जोर से चिल्लाने लगती है और वहीं बेहोश होकर गिर पड़ती है। सुबह जब उसे होश आया तो उसने देखा कि काइल का शव नहीं, क्योंकि समुद्र की तेज लहरें उसे वापस समुद्र में ले जाती हैं, जहां बड़ी मछलियां होती हैं। तभी जिलियन काइल के शरीर को देखती है। वह अपने आप में नहीं, इसलिए वह उसे बचाने के लिए समुद्र की ओर बढ़ने लगती है। तभी एक शार्क उसके पैरों पर हमला कर देती है और उसके पैरों को घायल कर देती। जिलियन अपने होश में आती है और वापस समुद्र तट पर आती है। वह देखती है कि चारों ओर धूल है। तभी उसे एक चट्टान दिखाई देती। जिलियन बड़ी मुश्किल से उस चट्टान पर चढ़ और जब वह चट्टान पर चढ़ती है तो देखती है कि एक मनुष्य गोल नाव पर बैठा है। कौन यहाँ मछली पकड़ने आया है? वह एक आशा देखती है। वह उस आदमी के पास जाती है और उसे समझाने की कोशिश करती है कि उसका पति मर गया है। वह इस टापू पर फंसा हुआ है, लेकिन वह एक वियतनामी है। वह अंग्रेजी नहीं जानता। जिलियन बड़ी मुश्किल से उसे समझाती है कि उसे मदद की जरूरत। वह उसे अपने पैर में घाव भी दिखाती, जिसके बाद उन्होंने घाव पर टांके लग। इधर वह आदमी मछली पकड़ने आया, इसलिए वह अपना जाल लगाने के लिए समुद्र के नीचे चला जाता है और जब वह समुद्र के नीचे होता है तो शार्क उस पर हमला कर देती है। जिलियन को पता चला। वह उसे बुलाती है, लेकिन उसका कोई निशान नहीं है और कुछ देर बाद वह समुद्र के पास आ जाता है। दरअसल शार्क ने उस पर हमला कर उसे घायल कर दिया। जिलियन उसे बचाने के लिए पानी में कूद जाती है ताकि उसे नाव में लाया जा सके, लेकिन अब शार्क ने दोनों पर हमला कर दिया। जिलियन किसी तरह नाव पर वापस आती है, लेकिन शार्क उस आदमी को मार देती है और जिलियन एक बार फिर इस नाव पर बिल्कुल अकेली। जिलियन अभी भी सोच रही है कि क्या किया। शार्क फिर से उस पर हमला कर। इधर जिलियन को नाव पर एक ब्लेड मिलता, वह इसके साथ शार्क पर हमला करती है, जिसे लेकर शार्क यहां से चली जाती है। लेकिन शार्क उसे इतनी आसानी से छोड़ने वाली नहीं। वह जिलियन की नाव का पीछा करने लगती है और वह ऊंची छलांग लगाकर अपनी नाव को पानी में पलट देती है। अब जिलियन नाव के नीचे है। वह जानती है कि शार्क उसके पास वापस आएगी, वो उस पर हमला करेगी, इसलिए इस नाव का लंगर उसे अपने पैरों से बांधता है। शार्क को इस बात का अंदाजा नहीं है कि वह कैसे चलती है और जब वह नीचे से जिलियन पर हमला करने आती है, लंगर उसे पार कर जाता है, जो वहां शार्क को मार देता है। इसके बाद जिलियन लंगर की रस्सी खोलकर उसे पानी में छोड़ देती है, जिससे शार्क पानी की गहराई में डूब जाती है। अब जिलियन नाव पर लेट गई। वह आकाश की ओर देख रही है। वह जानती है कि पास में ही एक किनारा है जहां इंसान रहते हैं। तभी यह वियतनामी शख्स यहां मछली पकड़ने आया था। उसकी नाव अब तैरते डूबते एक स्थान पर पहुंच जाती है, जहां से वह देखती है कि किनारे पर कुछ मछुआरे हैं। वह अब डेंजर जोन से निकलकर सेफ जोन में पहुंच गई है। दूर से मछुआरे जिलियन को देखते हैं। उन्हें पता चलता है कि नाव पर कोई है जिसे मदद की जरूरत है।
जिलियन आसमान की ओर देखती है और राहत की सांस लेती है। हालांकि उन्हें अपने पति काइल को खोने का बहुत दुख है, लेकिन अब वह चाहकर भी काइल को वापस नहीं ला सकती। लेकिन इस पूरे सफर में उन्होंने एक बात सीखी, जीवन में समय कितना भी कठिन क्यों न हो, मनुष्य को सदैव संघर्ष करना चाहिए, क्योंकि जो लोग मुसीबतों और मुश्किलों से लड़ते हैं, यह उन्हें जीने का एक और मौका देता है। जिस तरह से जिलियन को मिला, अगर उसने शार्क को छोड़ दिया होता तो वह मर जाती, लेकिन वह उससे लड़ी, उसने शार्क को मार डाला और अब उसके पास एक नया जीवन है जिसे वह जीना चाहती है। हालांकि उसने अपने पति काइल को खो दिया, लेकिन वह समझ गई है कि इस दुनिया में हमेशा के लिए कोई नहीं है। एक दिन सबको यह स्थान छोड़ना है, इसलिए हमें जीवन का जो उपहार मिला है उसे हमें स्वीकार करना चाहिए, हमें इसे जीना चाहिए। तो यह थी film girl in the ocean की कहानी। हमें उम्मीद है कि आपको यह कहानी पसंद आई होगी।